नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का sapnas home schooling channel में। और आज हम छठी कक्षा हिंदी का जो तीसरा पाठ है उपहार, उसका स्वाध्याय यानी प्रश्नोत्तर लिखने वाले हैं। अगर आप नए हो इस चैनल को तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए। मेरा नाम है सपना टीचर, मैं पुणे जिले से हूँ। आप कहाँ से मेरा वीडियो देख रहे हैं मुझे ज़रूर बताइएगा। और आपको किसी वीडियो की आवश्यकता हो तो मुझे कमेंट करके आप सूचना दीजिए, उस हिसाब से मैं आपको वीडियो अपलोड करके दे दूंगी। अगर आपके यहाँ पे किड्स हो, आप कमेंट नहीं कर सकते तो आप कोई दिक्कत नहीं, आप सीधे किसी भी वीडियो के ऊपर जाकर आप उसके नीचे कमेंट कर सकते हो। सातवीं, आठवीं, नौवीं कक्षा के नीचे दिए गए चित्रों को पहचान कर उनके नाम लिखिए। तो यहाँ पे चित्र है, उनके नाम। पहला है घर, बहती नदी, अमरूद, हिमालय पर्वत, अनाज की बोरी, चाबियों का गुच्छा, दर्शक, पानी से भरा गिलास, बूढ़ा व्यक्ति और आम की पेटी। खोजबीन, गृह उद्योगों की जानकारी छात्र अपने अनुसार प्राप्त करेंगे एवं उस पर चर्चा करेंगे। उत्तर है, आज हमारे देश में कई स्थानों पर घर घर की गृहिणियां एवं बेरोजगार लोग कई प्रकार के छोटे छोटे उद्योग घर में ही करते हैं और अपनी आजीविका के लिए कुछ धन प्राप्त करते हैं। घर पर ही किए जाने वाले इन छोटे छोटे उद्योगों को गृह उद्योग कहा जाता है। इसके अंतर्गत निम्नलिखित उद्योग आते हैं। घर में अगरबत्तियां बनाना, मोमबत्तियां बनाना, अगरबत्तियों को लगने वाली बाम्बू की पतली सींकें तैयार करना, आलू के वेपर तैयार करना, पापड़ और अचार बनाना, छोटी छोटी टोकरियों एवं चटाई बनाना, झाड़ू बनाना, चित्र बनाना, बर्तनों पर नक्काशी करना, सोपियों से रंग बिरंगी वस्तुएं बनाना, मिट्टी के बर्तन बनाना आदि। भाषा की ओर निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द इस कहानी से ढूंढकर बताओ। सखा, जननी, भगिनी, नयन, वृक्ष। उत्तर है सखा मित्र, वृक्ष पेड़, जननी माँ, नयन आंख और भगिनी बहन। बताओ तो सही, बड़े होकर क्या बनना चाहते हो? उत्तर है, मैं बड़ा होकर एक अच्छा और ईमानदार इंसान बनना चाहूंगा। जिंदगी तो सभी जीते हैं, किंतु वही असली जिंदगी जीता है जिसे मरने के बाद भी सभी याद करते हैं। मैं एक सैनिक बनकर मरते दम तक अपने देश की सेवा करना चाहता हूँ। वाचन जगत से महादेवी वर्मा की कहानी पढ़कर उनके पात्र के नाम लिखिए। कहानी है नीलकंठ पात्र, लेखिका है महादेवी वर्मा। बड़े मियाँ चिड़िया बेचने वाला, नीलकंठ मोर, राधा मोरनी और कुब्जा है मोरनी। कजली है लेखिका की कुतिया, बूढ़ा है खरगोश, लक्का है कबूतर और चित्रा है बिल्ली। किसने किससे कहा तुम यहाँ उदास क्यों बैठे हो? उत्तर है परी ने ऋतिक से कहा। मेरी पोटली गिर गई है किसी रास्ते में। उत्तर है राहगीर ने ऋतिक से कहा। और कोई पहचान बताओ? उत्तर है ऋत्विक ने राहगीर से कहा। नहीं नहीं, अब तो तुम ही मेरे साथी हो, मित्र हो। उत्तर है ऋत्विक ने पुस्तक से कहा।
जरा सोचो, बताओ, यदि तुम्हें परी मिल जाए तो? काल्पनिक लेखन। उत्तर है, यदि मुझे परी मिल जाए तो मैं एक स्वयं को बड़ा ही भाग्यशाली समझूंगा। परी से बातचीत करना मेरे मन की बड़ी पुरानी कामना है। यदि मुझे परी मिलेगी तो मैं उससे पहला प्रश्न करूंगा कि तुम कहाँ से आई हो, कहाँ रहती हो, क्या करती हो। उसकी जादुई छड़ी के बारे में पूछूंगा। जादुई छड़ी से ही संसार में जो गरीब एवं दीन दुखी है उनके दुखों को दूर करने की प्रार्थना मैं उससे करूंगा। भूखों को अन्न, वस्त्रहीनों को कपड़ा और घर अपनी जादुई छड़ी से निर्माण करने के लिए कहूंगा। स्वयं के लिए कुछ न मांग कर समाज और देशवासियों को सुखी और संपन्न बनाने रखने एवं उनकी व्यवस्था बनाए रखने का निवेदन मैं अपने परी से करूंगा। अतः मैं उनसे इस कार्य को करने के लिए मैं उसका सदा आभारी रहूंगा, उसे धन्यवाद दूंगा। मैं परी से कहूंगा, इस धरती को स्वर्ग से सुंदर बनाओ, इस वसुंधरा को गहने जो घने वृक्ष, हरियाली, पशु पक्षी, मनुष्य है, सबको परिश्रमी, उद्योगी और स्वावलंबी बनने की इच्छा प्रदान करो। अध्ययन कौशल्य है, किसी परिचित अन्य कहानी लेखक के लिए मुद्दे पर करो। उत्तर है, संकेत, एक कुत्ता, रोटी का टुकड़ा मिलना, मुंह में दबाना, पुल पार करना, पानी में परछाई देखना, दूसरा कुत्ता समझना, उस पर भौंकना, रोटी का गिर जाना, सीख। स्वयं अध्ययन, दिए गए चित्रों के आधार पर उचित और आकर्षक विज्ञापन तैयार करो। आगे यहाँ पे एक विज्ञापन है, आकर्षक तरीके से किया हुआ, देख लीजिए। धन्यवाद मित्रों, धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो ज़रूर इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और आपको कुछ भी सहायता की ज़रूरत हो तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से पढ़ाई कीजिए।